अस्सलाम वालेकुम। लास्ट लेक्चर में हमने exercise3.5 के फर्स्ट थर्टीन क्वेश्चंस कर लिए थे। आज हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन करने लगे हैं। इसको भी वैसे partial fraction से ही हमने सॉल्व करना है। लेट कर लेते हैं हम। Let one over x minus one x plus one का square whole square equal a over x minus one plus b over x plus one plus c over x plus one का होल स्क्वायर। इक्वेशन वन कह देंगे। जैसे हमने पहले भी किया था, इसे सिंपल वैसे लिखना, अगर पावर दी गई है तो जितनी पावर दी गई उसी उसे उतनी दफ़ा लिखना। पहले पावर वन लिखनी फिर टू लिखनी है, क्योंकि पावर टू तक था। अगर पावर थ्री दी जाती होल पावर तो हम पहले वन लिखते फिर टू लिखते फिर पावर थ्री लिखते होल। ठीक हो गया। अब हम इसे मल्टीप्लाई कर देंगे। Multiply by x minus one x plus one का whole square on both side, दोनों साइड पे इसे मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास आई वैल्यू क्या आएगी, one equal a into x plus one का whole square plus b into x minus one x plus one plus c into x minus one. ये इक्वेशन टू बन गई। अब वैल्यूज़ क्या निकलती हैं, यहाँ से x की वैल्यू वन आएगी, यहाँ से माइनस वन आ जाएगी। हम x की वैल्यू वन और माइनस वन पुट करके चेक करेंगे इसे। Put x equal one minus one in equation two. पहले वन पुट कर लेंगे फिर माइनस वन पुट कर लेंगे। One equal a into mine one plus one का whole square plus b into one minus one, one plus one plus c into one minus one. ये ज़ीरो हो गया, इसकी वजह से ये सारा ज़ीरो हो गया। ये one plus one two, two का स्क्वायर फोर आता है, वन इक्वल फोर है, तो यहाँ से ए की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, वन ओवर फोर। ठीक हो गया। अब हम माइनस वन पुट कर लेते हैं। One equal a into minus one plus one का whole square plus b into minus one minus one minus one plus one plus c into minus one minus one. ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, ज़ीरो हो गए, माइनस माइनस टू, मतलब वन इक्वल माइनस टू सी। तो यहाँ से सी की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई है, माइनस वन ओवर टू। ठीक हो गया। अब हम क्या करेंगे, और तो वैल्यूज़ नहीं निकलेगी, हम क्या करेंगे, इक्वेशन टू को इम्प्लाई सेट करके लिख लेंगे। Equation two Implies that one equal इसका स्क्वायर ओपन कर देंगे, साथ में ए को भी मल्टीप्लाई कर देंगे, a x square plus two a x plus a, इनको मल्टीप्लाई कर देंगे, साथ में बी को भी कर देंगे, b x square minus b plus c को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, सी एक्स माइनस सी। ठीक हो गया। हमारे पास अब बी की वैल्यू हमने फाइंड करनी है। अब देखिए इसमें सबसे बड़ी पावर क्या है, स्क्वायर है, मतलब टू पावर है सबसे बड़ी। तो हम क्या करेंगे, comparing the coefficient of, comparing the coefficient of x square, यहाँ तो एक्स स्क्वायर का कोई भी कोफिशिएंट नहीं, जीरो, यहाँ एक्स स्क्वायर का coefficient a plus b, zero equal a की वैल्यू हमारे पास क्या है, one over four, one over four plus b, ये उधर चला जाएगा तो यहाँ से बी की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, माइनस वन ओवर फोर। ये सारी वैल्यूज़ जो है इक्वेशन वन में पुट कर देंगे। Put these values in equation one, हमारे पास आ जाएगा one over x minus one, x plus one का स्क्वायर, ए हमारे पास क्या है, one over four, one over four x minus one minus b की वैल्यू माइनस में, इसलिए इधर माइनस लगा दिया, one over four x plus one, c की भी माइनस में है, minus one over four x plus one का होल स्क्वायर। ठीक हो गया। इंटीग्रल लगा लेंगे क्योंकि इंटीग्रेट करने लगे हैं हम, one over x minus one x plus one का whole square d x, one over four d x over x minus one, one over four d x over x plus one minus one over four, इसे ऊपर ले जाएंगे, एक्स माइन, प्लस वन की पावर माइनस टू हो जाएगी। ठीक हो गया। ये आ जाएगा वन ओवर फोर, इसका डेरिवेटिव ऊपर मौजूद है तो l n x minus one minus one over four l n x plus one minus one over four, इसका डेरिवेटिव साथ मौजूद है तो पावर में एक ऐड कर देंगे, माइनस टू में जो वन ऐड होगा तो माइनस वन पावर आ जाएगी, उस माइनस से ये प्लस हो जाएगा, x plus one over x plus one आ जाएगा हमारे पास, माइनस वन पावर आएगी ना होल पावर, तो हम नीचे ले जाएंगे ताकि प्लस हो जाए, यहाँ प्लस सी, यहाँ हमारा ये सवाल हल हो गया। ठीक हो गया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, इसके हमने फैक्टर्स बनाने हैं, एक्स प्लस फोर ओवर, इसके फैक्टर्स हमारे पास जो बनेंगे वो बनेंगे x plus one x minus two का होल स्क्वायर, ये इसके फैक्टर्स बनेंगे, आप लोग बना के चेक भी कर सकते हैं। ठीक हो गया। अब इसे लेट कर लेंगे, x plus four over x plus one x minus two का whole square equal a over x plus one plus b over x minus two plus c over x minus two का होल स्क्वायर। ये इक्वेशन वन बन गई। मल्टीप्लाई करेंगे, multiply by x plus one x minus two का होल स्क्वायर, इसे हम मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारे पास क्या है x plus four, x plus four equal a into x minus two का whole square plus b into x minus two x plus one plus c into x plus one, equation two बन गई। ठीक हो गया। अब हम क्या करेंगे, वैल्यूज निकालेंगे, इसमें से माइनस वन आएगी, इसमें से प्लस टू आएगी, एक्स की वैल्यूज डिनोमिनेटर्स में से जब निकालेंगे, put x equal minus one and two in equation two. पहले माइनस वन पुट करते हैं, minus one plus four equal a minus one minus two का whole square plus b minus one minus two minus one plus one plus c minus one plus one. ये कैंसिल हो गए, ये आ गया हमारे पास थ्री, हम्म, ये माइनस थ्री, स्क्वायर लेंगे तो नाइन आ जाएगा, नाइन ए, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो ए की वैल्यू यहाँ से हमारे पास क्या आ गई, वन ओवर थ्री। ठीक हो गया। अब टू पुट करें तो two plus four equal a into two minus two का whole square plus b two minus two, two plus one plus c two plus one, ये टू प्लस वन थ्री बन जाएंगे, ये तो कैंसिल हो गए, फोर और two six, three c, three one ज़ा थ्री टू ज़ा सिक्स, यहाँ से सी की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास टू। अब equation two implies that, equation two implies that x plus four equal a को भी मल्टीप्लाई कर देंगे, इसका स्क्वायर भी ओपन कर देंगे, a x square plus four a minus four a x, इसको मल्टीप्लाई भी कर लेंगे और ये बन जाएगा बी एक्स स्क्वायर, ये आ जाएगा हमारे पास minus b x minus two b, ठीक हो गया, plus c x plus c. Comparing the coefficient of the coefficients of, सबसे बड़ी पावर है स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट कंपेयर करें, इस तरफ एक्स स्क्वायर नहीं है, जीरो ए प्लस बी, ठीक हो गया, जीरो ए की वैल्यू वन ओवर थ्री है तो दूसरी तरफ जब वन ओवर थ्री जाएगा तो जाके माइनस हो जाएगा, तो बी की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी माइनस वन ओवर थ्री। इन सारी वैल्यूज़ को इक्वेशन वन में हम पुट कर देंगे, put these values In equation one. ठीक हो गया, इक्वेशन वन में हमने पुट कर देनी है। X plus four over x plus one x minus two का होल स्क्वायर इक्वल ए की वैल्यू वन ओवर थ्री है, one over three x plus one. ठीक हो गया, बी की माइनस में minus one over three x minus two. ठीक हो गया, सी की प्लस में ही है, plus two over x minus two का होल स्क्वायर। ठीक हो गया, इंटेग्रल लगा लें, x plus four x plus one x minus two का whole square equal one over three बाहर आ गया, one d x over x plus one minus one over three d x over x minus two plus two, इसे ऊपर ले जाएं, एक्स माइनस टू का टू की power minus two d x, ये हो जाएगा one over three L N x plus one minus one over three L N x minus two, ये माइनस टू पावर में एक ऐड करेंगे तो माइनस वन आएगा ना, तो माइनस की वजह से साइन चेंज और नीचे माइनस वन आना है और पावर जो माइनस होगी उसे हम नीचे ले जाएंगे। X minus two plus power minus one थी तो नीचे आके प्लस वन होगी तो वन पावर लिखने की जरूरत नहीं, प्लस सी क्योंकि इंटेग्रल ख़त्म हो गया। यहाँ पे हमारा ये क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, फैक्टर्स बने हुए हैं, लेट कर लें, डायरेक्ट लेट करेंगे। एक्स की power three minus six x square plus twenty five over x plus one का होल स्क्वायर एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर। ठीक हो गया, equal a over x plus one plus b over x plus one की पावर टू हो गया ये कंप्लीट। अब इसे करना है plus c over x minus two plus c over x minus two की पावर टू, इक्वेशन वन बन गई। दोनों की पावर टू टू थी तो पहले पावर वन फिर टू, फिर पहले पावर वन फिर पावर टू लिखी हमने। Multiply by x plus one का whole square x minus two का होल स्क्वायर बोथ साइड पे इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, थ्री सॉरी एक्स की power three minus six x square plus twenty five equal a into x plus one x minus two का whole square plus b x minus two का whole square plus c x minus two x plus one का होल स्क्वायर। ठीक हो गया, ये सी नहीं डी था sorry, plus d x plus one का होल स्क्वायर, ये इक्वेशन टू बन गई। अब वैल्यूज़ क्या पुट करनी, यहाँ से माइनस वन यहाँ से प्लस टू आएगी। Put x equal minus one and two in equation two. ठीक हो गया, इक्वेशन टू में ये वैल्यूज़ हम पुट करेंगे।
ये हमारे पास इक्वेशन टू है। पहले माइनस वन पुट करते हैं, माइनस वन का cube minus six into minus one का square plus twenty five equal a minus one plus one minus one minus two का square plus b minus one minus two का square plus c minus one minus two minus one plus one का whole square plus d minus one plus one का होल स्क्वायर। ये भी कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया। हमारे पास सिर्फ ये बी की वैल्यू रह गई। माइनस वन का क्यूब लेंगे तो माइनस वन ही आएगा, इसका जब स्केयर लेंगे तो माइनस खत्म हो जाएगा, ये plus twenty five, minus one minus six तो माइनस सेवन हमारे पास आ गया। ट्वेंटी फाइव में से जब हम माइनस सेवन करेंगे हमारे पास आ जाएगा eighteen equal b minus minus plus हो जाएगा, माइनस थ्री का स्केल लेंगे तो हमारे पास नाइन आ जाएगा, नाइन बी, नाइन टू ज़ार एटीन, तो यहाँ से बी हमारे पास क्या आ गया टू, ये हमारे पास बी की वैल्यू आ गई। अब हमने टू पुट करना है इक्वेशन टू में ही, टू का क्यूब माइनस सिक्स टू का square plus twenty five equal a two plus one two minus two plus b two minus two, ये भी कैंसिल, ये भी cancel, plus c two minus two, ये भी cancel, two plus one plus d two plus one का स्क्वायर। टू का क्यूब क्या होता है हमारे पास, टू का क्यूब हमारे पास एट आ जाता है, टू का square four, four six are twenty four, twenty five में से ट्वेंटी फोर माइनस किया तो वन आ गया और ये एट था, वन और एट नाइन इक्वल टू और वन थ्री, थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन डी, तो हमारे पास डी यहाँ से क्या आ गया वन। अब हम इक्वेशन टू इम्प्लाइज that करेंगे, equation two implies that x cube minus six x square plus twenty five equal a into x plus one, इसका स्क्वायर पहले ओपन कर लेते हैं, x square plus four, four minus four x plus b x square plus four minus four x plus c x minus two x square plus one plus two x plus d x square plus one plus two x. ठीक हो गया, सबके पहले स्क्वायर ओपन कर लिए हमने। X cube minus six x square plus twenty five equal, इसको भी इधर मल्टीप्लाई कर देते, ए को भी a x cube plus four a x minus four a x square plus a x square plus four a minus four a x. अब बी को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, plus b x square plus four b minus four b x. अब सी को भी मल्टीप्लाई कर देंगे और इसको भी कर देंगे, plus c x cube plus c x plus two c x square minus two c x square minus two c minus four c x square, ठीक हो गया, sorry c x plus d x square plus d plus two d x. अब सबसे बड़ी पावर इसमें थ्री है, थ्री हमें दो वैल्यूज़ चाहिए, हमारे पास सिर्फ बी और डी की आई है, वैल्यूज़ चार चाहिए थी, दो और चाहिए, तो हमने क-, सबसे बड़ी पावर थ्री है, उससे छोटी टू है, तो हम एक्स क्यूब और एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट्स को कंपेयर करेंगे। Comparing the coefficient of x cube and x square, ठीक हो गया। एक्स क्यूब और एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट्स के, एक्स क्यूब का कोफिशिएंट इधर वन है, ए और एक्स क्यूब ये प्लस सी आ गया, ठीक हो गया। वन इक्वल ए की वैल्यू भी नहीं है, सी की भी नहीं है, ऐसी रहने दें। अब एक्स स्क्वायर वाले coefficient minus six minus four a plus a plus b plus two c minus two c square नहीं है इसके पास, प्लस डी, ठीक हो गया। माइनस सिक्स इक्वल ये आ गया minus three a plus b, ये दोनों कैंसिल हो गए, <clears throat> plus d minus six equal minus three a, b की वैल्यू हमारे पास टू है वो हमने लिख ली, और डी की वैल्यू वन है वो लिख ली हमने। Minus six equal minus three a plus three, उधर जाके माइनस हो जाएगा, minus six plus minus three equal minus three a minus nine over minus three equal a, तो यहाँ से ए हमारे पास आ जाएगा थ्री, ठीक हो गया। ये ए की वैल्यू हमारे पास थ्री आ गई, ये इसमें पुट कर देंगे थ्री प्लस सी, ये उधर जाके माइनस हो जाएगा, माइनस टू वैल्यू आ जाएगी हमारे पास सी की। सारी वैल्यूज़ आ गई, इसी इक्वेशन वन में पुट कर देंगे। Put these values in equation one, ठीक हो गया। इक्वेशन वन में पुट करेंगे values. X cube minus six x square plus twenty five over x plus one का स्क्वायर एक्स माइनस टू का स्क्वायर इक्वल ए की वैल्यू थ्री थी, three over x plus one, B की वैल्यू हमारे पास क्या थी two plus two over x plus one का स्क्वायर, और सी की वैल्यू माइनस टू थी, minus two over x minus two, और डी की वैल्यू हमारे पास वन थी, plus one over x minus two का होल स्क्वायर, ठीक हो गया।
अब इसे हमने सॉल्व करना, स्क्वायर वालों को ऊपर ले जाएंगे, बाकियों को ऐसे रहने देंगे, एल एन लगा लेंगे। X cube minus six x square plus twenty five over x plus one का स्क्वायर एक्स माइनस टू का स्क्वायर डी एक्स, थ्री बाहर ले लें, d x over x plus one plus two x plus one का power minus two d x, minus two बाहर आ गया, d x over x minus two plus one x minus two की power minus two d x. ये हो जाएगा three L N x plus one, ये माइनस टू हो जाएगा, पावर माइनस वन बनेगी जिस तरह हमने पिछले क्वेश्चन में किया, minus two over x plus one, minus two इस पर एल एन लगेगा, L N x minus two, इस पर भी माइनस आ जाएगा, one over x minus two, आगे प्लस सी। ये हमारे पास सॉल्व हो गया। ठीक हो गया। ये इसमें से इनमें सिंपल partial fraction ही हमने किया स्टार्ट में। यहाँ पे सिर्फ छोटे से स्टेप किए, दो फॉर्मूल रूल ही यूज़ हो रहे हैं ज़्यादा, और तो कोई यूज़ नहीं है, या तो एल एन वाला यूज़ हो रहा है या फिर पावर वाला रूल यूज़ हो रहा है, और कोई रूल नहीं यूज़ हो रहा। आप लोगों ने partial fraction जो है वो फर्स्ट ईयर में की होगी, अगर आप लोग को भूल गई है तो आप लोग फर्स्ट ईयर से देख सकते हैं। ठीक हो गया। अब हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, इसे भी फैक्टर्स बने हुए लेट करके वैसे सॉल्व कर लें। Let x cube plus twenty two x square plus fourteen x minus seventeen over x minus three x plus two की power three equal a over x minus three plus b over x plus two plus c over x plus two की power two plus d over x plus two की पावर थ्री। इक्वेशन वन बन गई। थ्री पावर इसलिए पहले वन फिर टू फिर थ्री लिखी। ठीक हो गया। अब मल्टीप्लाई कर देंगे, multiply by x minus three x plus two का की power three on both side. ठीक हो गया, दोनों साइड पे इसे मल्टीप्लाई कर देंगे। ये हमारे पास आ जाएगा आफ्टर मल्टीप्लिकेशन जो हमारे पास आएगा, डिनोमिनेटर्स ख़त्म हो जाएंगे। X cube plus twenty two x square plus fourteen x minus seventeen equal a x plus two की power three plus b x minus three x plus two की power two plus c x plus two x minus three plus d x minus three. Equation two बन गई। ठीक हो गया। यहाँ से वैल्यू मान प्लस थ्री और माइनस टू आएगी जो पुट करनी है। Put x equal three and minus two in equation two. Three put करें, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन आ जाएगा, नाइन को ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करेंगे वन नाइन्टी एट आ जाएगा, प्लस नाइन को फोर्टीन से करेंगे one twenty six minus seventeen A, sorry nine को नहीं करना थी तो थ्री को करना था, या नाइन थ्री का स्केल लिया था नाइन बना ट्वेंटी टू से किया था ना, फोर्टी टू आएगा। ठीक हो गया। थ्री प्लस टू फाइव का cube plus B three minus three three plus two plus C three plus two three minus three plus D three minus three, ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल, ये भी कैंसिल, ये फाइव है, ट्वेंटी सेवन है हमारे पास, वन नाइन्टी एट है, फोर्टी टू है और माइनस सेवनटीन है। ठीक हो गया। इन सबको करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा टू फिफ्टी और ये बन जाएगा वन ट्वेंटी फाइव। ठीक हो गया। हम टू फिफ्टी को ब-, उस तरफ ले जाके, अ, वन ट्वेंटी फाइव को उस तरफ जाके टू फिफ्टी पे डिवाइड कर देंगे। Two fifty divide one twenty five A, ये हमारे पास आ जाएगा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव ज़ीरो, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टेन ज़ा फाइव वन ज़ा फाइव टू ज़ा, मतलब टू आ गया। तो यहाँ से ए की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, टू। ठीक हो गया। हमने क्या पुट किया था, थ्री या माइनस टू पुट करते हैं। माइनस टू का क्यूब लेंगे क्या आएगा, eight minus eight plus minus two का स्केल लेंगे फोर, फोर को ट्वेंटी टू से करेंगे एटी एट, प्लस फोर को हम सॉरी टू को हम फोर्टीन से करेंगे twenty eight minus seventeen A minus two plus two plus B minus two minus three minus two plus two plus C minus two plus two minus two minus three plus D minus two minus three. ठीक हो गया। अब हम इस सारे को करेंगे minus eight plus eighty eight plus twenty eight minus seventeen करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा नाइन्टी वन। ठीक हो गया। ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया। ये हम करेंगे तो क्या आएगा, minus five minus five A, इधर जाके डिवाइड होगा तो ninety one over minus five, ये ए की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास। ठीक हो गया। हमसे ये मिस्टेक हुई है, माइनस टू पुट किया था ना, तो माइनस टू को जब फोर्टीन से करेंगे माइनस ट्वेंटी एट आएगा। जब हम इस इन सबको अब करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा थर्टी फाइव।
थर्टी फाइव को माइनस फाइव पे डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा, ये वैल्यू नहीं आई, फाइव सेवन सा, तो ए आ जाएगा माइनस सेवन। ठीक हो गया, ये हमारे पास ए की वैल्यू आ गई। अब दोनों वैल्यूज पुट हो गई। अब इक्वेशन टू, ये है equation two implies that, equation two implies that x cube plus twenty two x square plus fourteen x minus seventeen. A यहाँ क्यूब का फॉर्मूला जो है वो हम ओपन करेंगे, x cube plus eight plus eight x plus six x square, ठीक हो गया, plus b x minus three, इसका स्क्वायर ओपन करेंगे, x square plus four plus four x, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, plus c x square minus three x minus minus x ही बन जाएगा, minus x minus six plus d x minus three. अब ए को इससे, बी को और इनको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे सबको आपस में, तो आ जाएगा हमारे पास एक्स की power three plus twenty two x square plus fourteen x minus seventeen equal a x cube mine plus eight a plus eight a x plus six a x square plus b x cube plus b four x plus b four x square minus three x square b minus four b minus four three the twelve, twelve b minus twelve b x. अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे, plus c x square minus c x minus six c plus d x minus three d. दो वैल्यूज़ हमने फाइंड कर ली है, ये ए नहीं सॉरी ये डी वाली थी, ए और डी की वैल्यू आ गई है। हमने किसकी फाइंड करनी है, बी और सी की वैल्यू फाइंड करनी है। ठीक हो गया। अब सबसे बड़ी पावर क्यूब है, comparing the coefficient of x cube and x square. X cube coefficient one है, ए बी बस दो ही है। ए की वैल्यू हमने टू फाइंड की है, टू पुट कर देंगे, one equal to plus b, तो यहाँ से बी की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, माइनस वन। ठीक हो गया। अब एक्स के वाले कोफिशिएंट का कंपेयर करते हैं, twenty two equal six a four b minus three b plus c, बस यही है हमारे पास, ठीक हो गया। ट्वेंटी टू इक्वल सिक्स, ए की वैल्यू हमारे पास टू है, थ्री में से फोर माइनस किए तो वन बचता है, तो मतलब सिर्फ बी बच जाएगा, और बी की वैल्यू माइनस वन फाइंड की है, माइनस वन आ जाएगा, प्लस सी, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, ट्वेंटी टू माइनस ट्वेल्व उधर जाके प्लस वन इक्वल सी, ठीक हो गया। इसको जब माइनस करेंगे <clears throat> ट्वेंटी टू में से ट्वेल्व जब हम माइनस करेंगे तो हमारे पास रह जाएगा टेन, टेन में जब वन ऐड करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा इलेवन, सी की वैल्यू हमारे पास आ गई इलेवन। ये सारी वैल्यूज़ वन में पुट कर देंगे, साथ में इंटीग्रल का भी साइन लगा लेते हैं। X cube plus twenty two x square plus fourteen x minus seventeen over x minus three x plus two की पावर थ्री डी एक्स। ए की वैल्यू टू थी, टू बाहर लिख लेते हैं, d x over x minus three, ठीक हो गया। बी की value minus one d x over x plus two आ गया, ठीक हो गया। सी की वैल्यू हमारी आई है इलेवन, इलेवन डी एक्स नीचे थी वो हम ऊपर ले जाते हैं, एक्स प्लस टू की power minus two plus D की वैल्यू क्या आई है माइनस सेवन, तो यहाँ minus seven x minus plus two की power minus three d x, ठीक हो गया। इंटीग्रेट करेंगे two l n x minus three minus l n x plus two minus eleven over x plus two आ जाएगा, जिस तरह पीछे वाले क्वेश्चन में भी किया है। माइनस जब माइनस टू पावर आएगी माइनस टू नीचे लिखना है, वन ओवर टू पावर अभी माइनस टू बन जाएगी तो एक्स प्लस टू की पावर टू आ जाएगी, नीचे आके प्लस में हो जाएगी, माइनस टू बनेगी ना। ये हमारे पास सॉल्व हो गया, ठीक हो गया। बस इसमें थोड़ी सी कैलकुलेशन है, मिस्टेक्स सिंप्लीफाई करते वक्त जो आ रही है वो करना थोड़ा मुश्किल है, वो ध्यान से कीजिएगा आप लोग, ठीक हो गया। अब हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर एटीन है, फैक्टर बने हुए डायरेक्ट लेट कर लेंगे। Let x minus two over x plus one x square plus one equal a over x plus one plus b. अब देखिए पहले हमारे पास होल स्क्वायर होता तो हम पावर होल स्क्वायर अगर होता तो हम पावर वन लिखे पावर टू लिख लेते, लेकिन ये अंदर स्क्वायर आ गया है। अंदर स्क्वायर आ जाए तो हम क्या करते हैं, अब बी एक्स प्लस सी जितनी अंदर पावर आ गई उतने ऊपर हमने जो है कांस्टेंट लिख लेने सी और ये बी। अगर पावर टू है तो हम एक्स लिखेंगे साथ में, अगर पावर थ्री होती तो हम एक्स स्क्वायर फिर एक्स फिर कांस्टेंट लिखते, ठीक हो गया। Over x square plus one, ये इक्वेशन वन बन गई, multiply by x plus one x square plus one both side.
ये हमारे पास आ जाएगा x minus two equal a x square plus one plus b x plus one, ये इक्वेशन टू बन गई। यहाँ से एक्स की वैल्यू माइनस वन आ रही है, यहाँ से तो नहीं आएगी ना, वो स्क्वायर है हमारे पास। Put x equal minus one in equation two, minus one minus two equal a minus one का स्क्वायर वन आ जाएगा plus one plus b minus one plus one, ये तो कैंसिल हो गया, ये टू बन गया, ये minus three, minus three over two, ये हमारे पास ए की वैल्यू आ गई। ठीक हो गया। बी की वैल्यू बी और सी की ऐसे फाइंड नहीं होगी, हम इक्वेशन टू इम्प्लाइज that करेंगे। इक्वेशन टू इम्प्लाइज that ये हमारे पास बन जाएगी x minus two equal a x square plus a plus b x plus b. ठीक हो गया। हमें दो वैल्यू चाहिए तो हम एक्स स्क्वायर सबसे बड़ी पावर एक्स स्क्वायर और एक्स के दोनों कोफिशिएंट्स को कंपेयर करेंगे। Comparing the coefficients of x square and x, mistake होगी एक हमसे, ये साथ में बी एक्स प्लस सी है ना, बी ऊपर लिख लेती हूँ मैं, यहाँ फिर इसे ऐसे ही कर लेते हैं, बी एक्स प्लस सी साथ में एक्स प्लस वन। तो जब हम पुट करेंगे ऐसे आ जाएगा b minus one plus c आ जाएगा। ठीक हो गया। अब ये बी एक्स को इससे मल्टीप्लाई करना था एक्स के एक्स आ गया, प्लस सी से जब मल्टीप्लाई करेंगे सी एक्स प्लस सी आ गया। ठीक हो गया। जीरो एक्स का एक्स के coefficient zero a plus b. ठीक हो गया। ज़ीरो ए की वैल्यू क्या है हमारे पास minus three over two plus b, जो जाके प्लस हो जाएगी तो बी की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी थ्री ओवर टू। ठीक हो गया। अब एक्स के कोफिशिएंट्स को हमने कंपेयर करना है, one equal b plus c. ठीक हो गया। वन इक्वल बी की वैल्यू क्या है हमारे पास three over two plus c, तो जाके माइनस होगा one minus three over two plus equal c, two one ज़ा टू, थ्री में से टू माइनस किया minus one over two, minus one over two, ये सी की वैल्यू आ गई। ठीक हो गया। अब इसे इक्वेशन वन में पुट कर देंगे। Put these values in equation one, x minus two over x plus one x square plus one d x, a की वैल्यू हमारे पास क्या आई है minus three over two, three over two d x over x plus one. ठीक हो गया। प्लस बी की वैल्यू थ्री ओवर टू है, थ्री X plus c की वैल्यू क्या है, माइनस वन और टू माइनस, दोनों का जो टू था वो डिनोमिनेटर में इकट्ठा आ गया, एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक हो गया, डी एक्स। अब इसका डेरिवेटिव मुझे से डायरेक्ट लिख सकते हैं हम, minus three over two L N x plus one, ठीक हो गया। अब इसका देखना, ये टू तो पहले बाहर ले लें, टू बाहर आ गया। एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या होता है, टू एक्स, थ्री एक्स है, तो हम इसे कैसे करेंगे, टू एक्स प्लस एक्स, ठीक हो गया, एक्स स्क्वायर प्लस वन था, इसका तो ज़ीरो होता है तो माइनस वन वैसे लिख दिया, ठीक हो गया। टू तो बाहर ले लिया था हमने, x square plus one d x, इसे अलग अलग कर देंगे, ये ऐसे ही आ जाएगा one over two two x over x square plus one plus one over two x minus one over x square plus one d x, ठीक हो गया। वन ओवर टू इसका डेरिवेटिव ऊपर मौजूद है L N x square plus one, ठीक हो गया, प्लस वन ओवर टू। अब इसका देखें डेरिवेटिव क्या आता है हमारे पास, टू एक्स, तो क्या करेंगे हम टू से मल्टीप्लाई कर दें और डिवाइड भी, ये फोर बन गया, two x minus two x square plus one d x, इसे एक दफ़ा फिर से अलहदा कर देंगे, प्लस ये वैसे लिख लें, plus one over four two x over x square plus one plus sorry minus two over four d x over x square plus one d x, ठीक हो गया। अब ये सारा इधर से लिख लें स्टार्ट से, minus three over two L N x plus one plus one over two L N x square plus one plus one over four L N x square plus one plus one over two, sorry ये माइनस है, ये वाला माइनस आया था, ठीक हो गया। अब देखें ये किसका बन रहा है, tan inverse, tan inverse x plus c, solve हो गया, ठीक हो गया। अब हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर नाइनटीन से भी से ये क्वेश्चन नंबर एटीन की तरह करेंगे। Let x over x minus one x square plus one equal a over x minus one plus b x plus c over x square plus one, equation one. Multiply कर लेंगे, multiply by x minus one x square plus one, ये आ जाएगा x equal a x square plus one plus b x plus c x minus one, equation two बन गई। यहाँ से एक्स की वैल्यू वन निकलेगी, put x equal one in Equation two, one equal a, one का स्क्वायर वन आता है, बी को वन से करें तो वही आ जाएगा, वन माइनस वन, ये ज़ीरो हो गया। टू मतलब ए की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, वन ओवर टू, ठीक हो गया। Equation two implies that, equation two implies that x equal a x square plus a plus b x square minus b x plus c x minus c, ठीक हो गया। Comparing the coefficient of x square and x, ठीक हो गया। Zero equal a plus b, a की वैल्यू वन ओवर टू है तो जब इस तरफ आएगा माइनस वन ओवर टू, ये बी की वैल्यू आ जाएगी, ठीक हो गया। एक्स का coefficient one minus b plus c, one b की वैल्यू माइनस वन ओवर टू थी प्लस सी, उधर जाके minus one minus minus plus तो उधर जाके माइनस हो जाएगा, तो वन में से वन ओवर टू माइनस करें तो क्या आता है हमारे पास, वन ओवर टू सी की वैल्यू, ठीक हो गया। ये वैल्यू से वन में पुट कर देते हैं इक्वेशन वन में, x over x minus one x square plus one d x equal a one over two है, one over two d x over x minus one, ये भी वन ओवर टू, ये भी वन ओवर टू है, वन ओवर टू बाहर ले लेते हैं, minus x plus one over x square plus one d x, ठीक हो गया। पुट करके ये आ गया, ये तो हमारा बन गया L one over two L N x minus one plus one. अब इसका हमें क्या चाहिए, टू एक्स, ये एक्स है, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, माइनस नहीं चाहिए ना, माइनस बाहर कॉमन ले लेते हैं, माइनस कॉमन ले लिया, टू से डिवाइड हो गया, टू से मल्टीप्लाई भी कर देना है, two x minus two, minus common इस वजह से इनका साइन चेंज हो गया, x square plus one d x, ठीक हो गया। ये वैसे आ गया माइनस वन ओवर फोर, लहदा लहदा कर दो, two x over x square plus one minus minus plus two over four into x square plus one over, sorry ऊपर तो वन था, कॉमन ले लिया था हमने, d x over x square plus one, ठीक हो गया। One over two L N x minus one minus one over four L N x square plus one plus one over two, ये टेन इनवर्स बन गया, tan inverse x plus c. ठीक हो गया, ये भी सॉल्व हो गया। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं ट्वेंटी। ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आ गया, इसे डायरेक्ट लेट कर लेंगे, फैक्टर्स बने हुए डिनोमिनेटर में। Nine x minus seven over x plus three x square plus one equal a over x plus three plus b x plus c over x square plus one, equation one बन गई। Multiply by x plus three x square plus one both side. ठीक हो गया, तो हमारे पास यहाँ बनेगा nine x minus seven, nine x minus seven equal a into x square plus one plus b into x plus three, equation two बन गई। पुट क्या करना है, एक्स इक्वल यहाँ से माइनस थ्री वैल्यू आएगी। ठीक हो गया, minus three in equation two, nine minus three minus seven a minus three का स्क्वायर क्या आ जाएगा nine plus one plus b sorry x plus c minus three बन जाएगा plus c minus three plus three, ये कैंसिल हो गया। नाइन थ्री ज़ा twenty seven minus twenty seven और minus seven minus thirty four, और ये बन जाएगा टेन ए, डिवाइड होगा तो हमारे पास बन जाएगा thirty four over ten, a की वैल्यू आ जाएगी माइनस सेवनटीन ओवर फाइव। ठीक हो गया। अब equation two implies that nine x minus seven equal a x square plus a plus b x square plus three b x plus c x plus three c. ठीक हो गया, कंपेयरिंग करेंगे, comparing the coefficient of x square and x, zero equal a plus b, a की वैल्यू माइनस सेवनटीन ओवर फाइव, इधर आके प्लस सेवनटीन ओवर फाइव आ जाएगी, ये बी की वैल्यू बन गई। सी की वैल्यू निकालनी है nine equal three b plus c, nine equal three b की वैल्यू हमने निकाली है सेवनटीन ओवर फाइव प्लस सी, इधर आ जाएगा। नाइन माइनस सेवनटीन को थ्री से करेंगे और five equal c. Five nine ज़ा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव में से हम माइनस करेंगे एटी वन तो हमारे पास आएगा thirty six, minus thirty six over five, ये सी की वैल्यू आ गई। ठीक हो गया। ये वैल्यूज़ जो हम पुट करेंगे इक्वेशन वन में, इस इक्वेशन में ये हमारे पास आ जाएगा nine x minus seven over x plus three x square plus one d x, a की value minus seventeen over five d x over x plus three, b की वैल्यू सेवनटीन, डिनोमिनेटर दोनों का सेम है हम बाहर ले लेंगे, इस तरह ये बाहर आ गया। ठीक हो गया, seventeen x minus thirty six over x square plus one d x. हम पहले इसे लैदा कर लेते इसे लैदा कर लेते हैं। Minus seventeen over five L N x plus three, ये तो हो गया। अब ये प्लस सेवनटीन ओवर फाइव बाहर ले लिया, x over x square plus one minus thirty six over five d x over x square plus one. ठीक हो गया। बाद इसे हम टू एक्स और फिर करें करेंगे, स्टेप्स ज़्यादा हो जाते हैं हो जाते हैं। जिस तरह हमने क्वेश्चन नंबर एटीन नाइनटीन किया था उनके स्टेप्स ज़्यादा हो गए थे, इसलिए हमने इन्हें पहले ही ब्रेक कर लिया ताकि जो है वो साथ से कॉमन लेके मल्टीप्लाई करते हैं। अब हमें इसके साथ टू चाहिए ना, टू से मल्टीप्लाई भी कर लेंगे, डिवाइड भी कर लेंगे। Minus seventeen over five L N x plus three plus seventeen over two multiply five two x d x over x square plus one minus thirty six over five, ये बन जाएगा टेन इनवर्स एक्स। ठीक हो गया, जो टेन इनवर्स एक्स बन रहा है ना, minus seventeen over five L N x plus three plus seventeen over five two ज़ा टेन, ये हमारा बन जाएगा L N x square plus one minus thirty six over five tan inverse x plus c. ये भी सॉल्व हो गया। ठीक हो गया। आगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन करते हैं हम। अब हमारे पास question number twenty one, factors बने हुए डायरेक्ट लेट कर लेंगे। Let one plus four x over x minus three x square plus four equal a over x minus three plus b x plus c over x square plus four. Multiply करेंगे x minus three x square plus four के साथ। ठीक हो गया। तो हमारे पास आएगा one plus four x equal one plus four x equal a into x square plus four और इसके साथ x minus three x square plus four x minus three. ठीक हो, इक्वेशन टू बन गई। वैल्यू क्या निकलती है हमारी, एक्स की थ्री, थ्री आती है। Put x equal three in equation two, one plus three four ज़ा ट्वेल्व, ए थ्री का square nine plus four plus three b plus c, इधर थ्री लिखेंगे तो थ्री माइनस थ्री ये ज़ीरो करते गए इसे, ये बन जाएगा थर्टीन, नाइन और फोर बी थर्टीन ही होते हैं, थर्टीन ए। तो यहाँ से ए की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, वन। ठीक हो गया। इक्वेशन टू इम्प्लाइज that अब करेंगे, equation two implies that one plus four x equal a x square plus four a plus b x square minus three b x plus c x minus three c. Comparing the coefficient of x square and x, zero equal a plus b x के कोफिशिएंट आ गए और एक्स के coefficient four minus three d, sorry b है ये, थ्री बी प्लस सी। ठीक हो गया। ए की वैल्यू वन हमने फाइंड की थी, उधर जाके माइनस हो जाएगी तो बी आ जाएगा हमारे पास minus one, four minus three minus one plus c, ये हो जाएगा प्लस थ्री, उधर जाके माइनस थ्री हो जाएगा तो सी की वैल्यू भी आ जाएगी हमारे पास वन। अब ये इक्वेशन वन में वैल्यूज पुट कर देते हैं हम, हमारे, अ, हमारे पास आएगा क्या, one plus four x over x minus three x square plus four d x equal a की वैल्यू वन थी तो d x over x minus three, b की वैल्यू माइनस वन थी माइनस एक्स और ये plus one over x square plus four d x. ठीक हो गया। इसे अलग अलग कर लेते हैं, d x over x minus three minus, हमें टू चाहिए ना इसके साथ टू एक्स, इसका डेरिवेटिव अभी लिख लेते साथ में, two x over x square plus four minus one d x over x square plus four. ठीक हो गया। ये आ जाएगा हमारे पास natural log x minus three minus one over two natural log x square plus four minus tan inverse वन ओवर ये स्केयर बनता है ना टू का square, one over two, one over constant होता है एक्स ओवर टू, ठीक हो गया, प्लस सी, ये हमारा सॉल्व हो गया, ठीक हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू करते हैं। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, इसके फैक्टर्स नहीं बने हुए, हमें पहले फैक्टर्स बनाने हैं। Twelve over x cube plus eight d x के, ये हमारे पास हो जाएगा ट्वेल्व ओवर एक्स का क्यूब प्लस टू का cube d x, a cube plus b cube वाला फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे इस पर, मतलब x plus two x square plus two x plus minus sorry two x plus four, ठीक हो गया, minus two x plus four हो गया ये। अब हम इसे लेट कर लेंगे, let twelve over x plus two और साथ में x square minus two x plus four, ठीक हो गया, a over x plus two plus b x plus c over x square minus two x plus four, equation one multiply करेंगे x plus two x square minus two x plus four के साथ, ये आ जाएगा हमारे पास twelve equal a into x square minus two x plus four plus b x plus c into x plus two. Equation two put क्या होगा, minus two, twelve equal a minus two का square four minus minus plus two two ज़ार four plus four plus minus two b plus c minus two minus plus two, ये कैंसिल हो गया। ट्वेल्व ओवर फोर और फोर एट, एट और फोर ट्वेल्व ए, तो यहाँ से ए की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी वन, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ठीक हो गया। अब इक्वेशन टू इम्प्लाइज that ये हमारे पास आ जाएगी twelve equal a x square minus two a x plus four plus b x square plus two b x plus c x plus two c, ठीक हो गया, ये हमारे पास बन गई। कंपेयरिंग करेंगे the coefficient of x square and x, zero equal a plus b आ जाएगा। ए की वैल्यू हमारे पास वन है, उस तरफ जाके माइनस वन हो जाएगी, तो बी की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस वन। अब x coefficient zero equal minus two a plus two b plus c, zero minus two one, a की वैल्यू वन है प्लस टू बी की value minus one plus c.
Zero minus two minus two plus c, तो ये इस तरफ आके प्लस फोर हो जाएगा। ये सी की वैल्यूज़ पुट कर देंगे, वैल्यू सारी की सारी इक्वेशन वन में। Twelve over x cube plus eight जो होगा वो हमारे पास बनेगा, ए की वैल्यू हमारे पास थी वन, मतलब d x over x plus two, integral का साइन, बी की वैल्यू माइनस में थी, माइनस बाहर लिख लेते हैं, एक्स माइनस फोर आ जाएगा ओवर हमारे पास दूसरी वैल्यू थी एक्स के minus two x plus four, ठीक हो गया, डी एक्स। ये बन जाएगा हमारे पास l n x plus two minus, अब इसका डेरिवेटिव टू होता है हमारे पास, टू, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे और डिवाइड भी, two x minus two four ज़ार eight, x square minus two x plus four, हो ये डिनोमिनेटर में तो सॉरी मिस्टेक हो गई, x plus two l n x plus two minus one over two two x, हमें सिर्फ टू चाहिए, माइनस टू तो माइनस सिक्स कर देंगे, एक्स के minus two x plus four, l n x plus two अलग अलग कर लेंगे, one over two two x minus two over x के minus two x plus four minus six over two d x over x के minus two x plus four, ठीक हो गया। ये बन जाएगा l n x plus two minus one over two l n x के minus two x plus four minus two three ज़ा सिक्स, तो ये थ्री आ गया डी एक्स। इसको कंप्लीटिंग स्केयर से कंप्लीट कर देंगे, ठीक हो गया। ये आ जाएगा हमारे पास x square minus two x plus one plus three, ठीक हो गया, ये इतना स्केयर बन जाएगा, minus three d x over x minus one का whole square plus square root three का स्केयर लिख सकते हैं इसे ऐसे, माइनस थ्री, अब ये क्या बन जाएगा वन ओवर कांस्टेंट लिखते हैं, टेन इनवर्स का बन रहा है ना, टेन इनवर्स वेरिएबल वाले स्केयर के नीचे भी वैल्यू और दूसरी प्लस सी आ गया, l n x plus two minus one over two l n x square minus two x plus four, ठीक हो गया। ये हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू भी हो गया। उम, बाकी जो क्वेश्चन है वो हम आप इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। अल्लाह हाफिज़।